नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हिमांशु श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Shreyash Tech यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको भी पैसे की जरूरत है और आप किसी से पैसा मांगना नहीं चाहते हैं, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम कंप्लीट बात करने वाले हैं कि आप एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक कैसे लोन ले सकते हो कम ब्याज के दर पे। तो इस वीडियो हम कंप्लीट बात करने वाले हैं। तो अगर आपको पैसे की जरूरत है तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना होगा और वीडियो पसंद आ जाए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में कोई सा ब्राउजर को ओपन कर लेना होगा। जैसे ब्राउजर को ओपन करेगा आपको यहाँ पर टाइप करना होगा कोटक महिंद्रा बैंक। तो कोटक महिंद्रा बैंक आपको इतना लिख के आपको सर्च कर देना। जैसा इतना लिख के सर्च कर दीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको सबसे पहले ऊपर देखने को मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे अभी कुछ स्पॉन्सर कर रहा है गूगल, तो आपको यहाँ पे क्लिक नहीं करना है। देखते हैं यहाँ पे स्पॉन्सर लिखा हुआ है तो आपको नीचे चले जाना है। नीचे जाएगा तो यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा कोटक डॉट कॉम, तो आपको इस वाले लिंक पर क्लिक कर देना है। अब आपका इसमें अकाउंट है या नहीं है आपको तभी लोन मिलेगा। अगर अकाउंट रहेगा तो भी लोन मिलेगा और नहीं रहेगा तो भी लोन मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं get a personal loan up of up to पाँच लाख इंस्टेंटली, मतलब आपको इंस्टेंटली तुरंत आपको पाँच लाख रुपए का लोन मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे देखने को मिलता है थ्री लाइन, तो आपको यहाँ पे थ्री लाइन का ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे थ्री लाइन वाला ऑप्शन पे आप क्लिक करिएगा तो यहाँ पर नीचे आएगा तो देखने को मिलता है लोन। इसके बाद आपको देखने को मिलता है एरो का निशान, आपको एरो वाले निशान पे क्लिक कर देना है। तो जैसे इस पर क्लिक करिएगा देखते हैं यहाँ पे home loan, personal loan, smart EMI, others loan, loan account service. तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ personal loan का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पे एरो वाले निशान पर क्लिक कर देना है। जैसे एरो वाले निशान पर क्लिक करिएगा तो सबसे पहले देख लीजिएगा यहाँ पे apply for a personal loan, इसका personal loan eligibility, required document, personal loan interest rate, personal loan EMI calculator, top up balance transfer, यहाँ पे personal loan overdraft. तो सबसे पहले आपको इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं please do not refresh the page, तो आपको इस वाला क्लिक करके इसको कट कर देना है। कट कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है यहाँ पे are you an existing Kotak customer, तो अगर आपका कोटक महिंद्रा बैंक में अकाउंट है तो आपको यस कर देना है और नहीं है तो आपको नो कर देना है। तो मेरा नहीं है, नो कर देते हैं। नो करने के बाद आपके सामने फिर से कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा और थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो थोड़ा सा वेट करिएगा। इसके बाद आपको नीचे आना, नीचे आपको यहाँ पे पहले ऊपर देख लीजिएगा। तो सबसे पहले आपको एप्लीकेशन फिलअप करना है, आपका जो भी डॉक्यूमेंट रहेगा वो फिलअप करना है। आपको जैसे डॉक्यूमेंट फिलअप कर लीजिएगा उसके बाद आपको ऑफर मिल जाएगा कि आपको इतने अमाउंट का लोन मिलने वाला है। तो आप अगर एक्सेप्टेड रहेगा, अगर आप एक्सेप्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे तुरंत आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो कैसे होगा वो भी चलिए हम समझ लेते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नाम टाइप करना है। यहाँ पे एज पर पैन, आपके pan card पे जो नाम होगा वही आपको टाइप करना है। आपका मोबाइल नंबर टाइप करना है। यहाँ पे आपको करंट सिटी, जो भी आप सिटी में जहाँ रहते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। अगर इस सिटी में आपका नाम नहीं तो यहाँ पे आधार का भी ऑप्शन दिया हुआ है, आधार सेलेक्ट कर लेना है। आधार सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने सिटी का नाम टाइप कर देना है। इतना कर लीजिएगा। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे ईमेल आईडी को टाइप करना है। यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं एम्प्लॉयमेंट टाइप, अगर आप कहीं गवर्नमेंट जॉब करते हैं या कहीं प्राइवेट जॉब कम, किसी कंपनी में करते हैं, आपको सैलरी सेलेक्ट करना है। अगर आपका कोई बिजनेस है या कुछ ऐसा काम है जो सेल्फ एम्प्लॉयड में आता है तो आपको सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट करना है। इसका आपको मंथली इनकम कितनी है आपको वो सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसका वेरीफाई विथ ओटीपी वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इतना कर दीजिएगा तो आपको मोबाइल नंबर पे ओटीपी को सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे pan card का डिटेल और aadhar card का डिटेल मांगेगा, जैसे कि यहाँ बताया गया है। आपको pan card, aadhar card और आपको लास्ट थ्री मंथ का बैंक स्टेटमेंट आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पे pan card detail fill up करना होगा, aadhar card detail fill up करना होगा। उसके बाद जैसे ही कंप्लीट करिएगा तो आपको यहाँ पे लास्ट थ्री डिजिट थ्री मंथ का आपको आपको स्टेटमेंट निकलवा के रखना होगा, वो भी आपको अपलोड कर देना होगा। अपलोड कर लीजिएगा तो उसके बाद आपको यहाँ पे आपका pan card से सिविल स्कोर फेच किया जाएगा। जैसे आप जितने के एलिजिबल रहते हैं उस तरीके से आपको यहाँ पे बैंक ऑफर करेगा। ऑफर करने के बाद जैसे ऑफर कर देता है तो ऑफर कर लीजिए करेगा, उसके बाद आपको यहाँ पे देख लेना और एक्सेप्ट करिएगा तो आपको यहाँ पे आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे लोन मिल जाएगा।